आप सभी का स्वागत है Kaizen Innovation यूट्यूब चैनल में और आज हम डिस्कस करेंगे कि google pay ऐप की मदद से हम coupe kaise book कर सकते हैं train में, वो भी एकदम आसान तरीके से। उसके बारे में हम आपको आज जानकारी देंगे और साथ में हम ये भी बताएंगे कि coupe हम बुक करते हैं तो उससे हमें क्या फ़ायदा होने वाला है। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज का नया ये एक इंटरेस्टिंग वीडियो। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे न्यू पेमेंट वाले सेक्शन में जाना पड़ेगा। हम यहाँ पे न्यू पेमेंट वाले सेक्शन पे चले जाते हैं। दोस्तों ये वाला स्क्रीन में भी आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा सिक्योरिटी पर्पस के रीज़न से, बट कुछ भी नहीं है। जैसे भी आप न्यू पेमेंट पे क्लिक करोगे ऊपर टॉप में सर्च पीपल लिखा हुआ आ रहा होगा या सर्च मोबाइल नंबर, वहाँ पे आपको जस्ट क्लिक करना है और वहाँ पे आपको train लिखना है। जस्ट जैसे आप train लिखोगे वहाँ पे सर्चिंग होने के बाद एक train का सिंबल होगा जिसमें ट्रेन्स लिखा हुआ होगा साइड में और नीचे लिखा हुआ होगा बुक ट्रेन्स, ठीक है। आपके हिंट के लिए मैं एक एक स्क्रीनशॉट डाल दूंगा तो आपको ज़्यादा आइडिया आ जाएगा, ठीक है। जैसे आप वहाँ पे क्लिक करना है, जैसे आप वहाँ पे क्लिक करेंगे इस तरह से एक वन मोमेंट लिख के इस, इस तरह का एक नया स्क्रीन आएगा और इस तरह से कम्प्लीटली लोड हो जाएगा। अब हम ये बात कर लेते हैं हमें आखिर coupe क्यों बुक करना चाहिए train के अंदर। तो दोस्तों मैं बता दूं कि ये जो नॉर्मल हम टिकट बुकिंग करते हैं उससे इसका प्राइस ज़्यादा होता है, क्योंकि ये वाला जो ऑप्शन होता है वो फर्स्ट एसी में आता है और आपको पता है कि फर्स्ट एसी का प्राइस कितना होता है, ठीक है। अब ये बात आता है कि coupe में एक्चुअली होता है क्या है दोस्तों, एक छोटा सा आपको एक कमरा दिया जाता है वह जिसके अंदर कम से कम दो पर्सन आराम से रह सकते हैं। हमें आखिर में उसका फ़ायदा क्या है, तो उसका दोस्तों फ़ायदा अभी ये है कि अभी आपको सभी को पता है कि कोविड नाइन्टीन चल रहा है और उसके केसेस भी दिन पे दिन बढ़ते भी जा रहे हैं और कहीं कहीं स्टेट में घटते भी जा रहे हैं। ऐसा नहीं है कि कोविड नाइन्टीन कम्प्लीटली चला गया इंडिया में से, अभी भी एग्जिस्टिंग है कोविड नाइन्टीन। तो उस टाइम पर अगर आपको ट्रैवलिंग करना है ये टाइम पे, तो उसमें होगा क्या दोस्तों कि जब भी आप के दादा दादी हो गए या नाना नानी हो गए या फिर आपके मम्मी पापा हो गए या फिर कोई ऐसा कपल है जिसके साथ छोटा बच्चा है, ठीक है, तो उनके लिए ये बेस्ट ऑप्शन है। नो डाउट इसमें थोड़ा प्राइस ज़्यादा है, बट ये बहुत ही सेफ ऑप्शन है, क्योंकि उसमें होगा क्या दोस्तों कि वो कमरा सिर्फ आपका ही होगा, आप इजीली उसके अंदर आप दो ही पर्सन होंगे मैक्सिमम या तीन पर्सन एक साथ में एक छोटा बेबी, तो उसमें जो भी मतलब ज़्यादा भीड़ भाड़ नहीं रहेगा। सेकंड थिंग, उसमें ज़्यादा पीपल आएंगे नहीं, तो आप ज़्यादा पीपल के कॉन्टैक्ट में नहीं आएंगे, तो वन टाइप ऑफ आप सेफ रहोगे। उसके लिए ये बेस्ट ऑप्शन है अभी के लिए। तो मैं आपको लोगों को यही सजेस्ट करूंगा कि जो लोग अफोर्ड कर सकते हैं तो ये ही coupe यूज़ करिए इस तरह से, तो आपका जो ट्रैवलिंग होगा वो ज़्यादा सेफ हो जाएगा, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं कि हमें coupe book कैसे करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं, एक ओरिजिन है, डेस्टिनेशन है, डिपार्चर डेट एंड कोटा। तो यहाँ पे हम ओरिजिन ले लेते हैं, तो ओरिजिन में हम यहाँ पे दिल्ली ले लेते हैं, ठीक है, और डेस्टिनेशन लेना है यहाँ पे अभी फ़िलहाल के लिए मैं अहमदाबाद ले लेता हूँ, ऑल स्टेशन आप दोस्तों देख सकते हो, ठीक है। डिपार्चर डेट लेना है तो हम यहाँ पे इकतीस मई ले लेते हैं, ठीक है, और डन पे कर देते हैं क्लिक। तो उसके हिसाब से 31 मई के हिसाब से जितनी भी ट्रेन्स अवेलेबल होंगी और जितने भी ट्रेन में जितनी सीट अवेलेबल होंगी सभी का लिस्ट देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों ये google pay के अंदर बहुत ही खास अच्छी बात है कि साथ में आप प्राइस भी कंपेयर कर सकते हो कि कौन सी ट्रेन का कितना प्राइस चल रहा है। जैसे कि ये राजधानी है तो उसमें आप दोस्तों देख सकते हो फर्स्ट एसी का तीन हज़ार पाँच सौ पंद्रह रुपया और कंपेयर टू आश्रम और योगा के अंदर अराउंड थ्री थाउजेंड के अराउंड प्राइस है, ठीक है। तो आप उसके हिसाब से भी आप कंपेयर कर सकते हो। तो मेरे केस में मेरा राजधानी है तो जस्ट यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा, ठीक है। यहाँ पे मैंने क्लिक कर दिया और दोस्तों यहाँ पे आ गया बुक ट्रेन टिकट्स, यहाँ पे ट्रेन ट्रिप डिटेल आ गया है, राजधानी से मैं कहाँ से कहाँ जा रहा हूँ, दिल्ली टू अहमदाबाद, ठीक है। I R C T user I D, तो दोस्तों आप लोगों को पता होगा जो फर्स्ट टाइम अगर बुकिंग कर रहे हैं तो मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे I R C T C का यूज़र I D डालना पड़ता है, ठीक है। बाद में पासवर्ड भी डालना पड़ता है, वो मैं आपको बाद में बताऊंगा। यहाँ पे create I R C T C account लिखा हुआ है, यहाँ पे आप क्लिक करके आप आपका अकाउंट बना सकते हो और उसके बाद आपकी ईमेल आईडी पे एक आईडी आएगा, I R C T C user I D, वो आईडी डालना होता है। मेरे पास, मेरे केस में मेरे पास ऑलरेडी है तो यहाँ पे मैं अपना I R C T C user I D डाल देता हूँ, ठीक है, और कंटिन्यू पे कर देता हूँ क्लिक। वेरीफाई यूज़र आईडी आ गया दोस्तों, ये completely verify passenger one name age ये सब डालना है। आप यहाँ पे आपके पैसेंजर्स का नाम भी डाल सकते हैं। तो जस्ट मैं राजा एज डाल देता हूँ मैं 26, ठीक है, जेंडर मेल डाल देता हूँ। और यहाँ पे बर्थ प्रेफरेंस है तो दोस्तों यही खास ऑप्शन है, यहाँ पे आप जस्ट क्लिक करोगे यहाँ पे आ गया कूपे, यहाँ पे जस्ट आपको सिलेक्ट करना है, ठीक है। जैसे आप यहाँ पे सिलेक्ट करोगे तो आपको यहाँ पे कूपे ही मिलेगा अगर अवेलेबल होगा तो। कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन में आप यहाँ पे कोई भी रैंडमली यहाँ पे मैं नंबर डाल रहा हूँ, ठीक है, ओके। यहाँ पे मैं रैंडमली मोबाइल नंबर डाल दिया। यहाँ पे आपका एड्रेस डालना होता है। मैंने यहाँ पे रैंडमली मोबाइल नंबर इसलिए डाला है कि मैं आपको जस्ट बता रहा हूँ, आपको यहाँ पे आपका ही मोबाइल नंबर डालना है, ठीक है। यहाँ पे जस्ट मैं आपको बता रहा हूँ, इसलिए मैंने यहाँ पे सिक्योरिटी पर्पज़ के लिए यहाँ पे मैंने अपना मोबाइल नंबर नहीं डाला है, बट आप यहाँ पे कोई भी मोबाइल नंबर डाल सकते हो, ठीक है। यहाँ पे आपका डेस्टिनेशन एड्रेस डालना है तो ठीक है, यहाँ पे मैं अपना डेस्टिनेशन एड्रेस डाल देता हूँ। जो भी आपका डेस्टिनेशन एड्रेस होगा कम्प्लीटली वही आपको डालना है, ठीक है। तो उन गवर्नमेंट के पास एक रिकॉर्ड रहेगा कि ये बंदा यहाँ से यहाँ ट्रैवलिंग कर रहा है, तो उनके पास भी कंप्लीट रिकॉर्ड है। यहाँ पे आपको पिन कोड डालना है, पिन कोड यहाँ पे वेरीफाई होगा और यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करना है, ठीक है। जैसे यहाँ पे मैं कंटिन्यू पे क्लिक करूँगा, यहाँ पे दोस्तों देख सकते हो यहाँ पे मेरी कंप्लीटली इन्फॉर्मेशन आ गई है जो भी मैंने यहाँ पे डाला था, ट्रेन वगैरह फलाना ठिकाना। यहाँ पे प्रेफरेंस आ गया है दोस्तों। तो यहाँ पे इंक्लूड ट्रैवल इंश्योरेंस है तो मैं कंपलसरी आपको यही बोलूँगा कि सजेस्ट यही करूँगा कि ये आप ले ले तो बहुत अच्छा है, ठीक है। तो इंक्लूड ट्रैवल इंश्योरेंस ले लीजिए। Book only if confirm berth allocate, ये भी आप कर सकते हैं। अभी बुकिंग कंडीशन है, बुकिंग कंडीशन में दोस्तों मतलब ऊपर लेना है नीचे लेना है, पर हमें तो क्या मतलब हमें तो कूपे लेना है, तो वो तो हमने ऑलरेडी सिलेक्ट कर रखा है, ठीक है। जीएसटी डिटेल, तो दोस्तों जीएसटी डिटेल में ये है, यहाँ पे ज़्यादा कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। सिंपल सिंपल थिंग है यहाँ पे कि जो भी बंदा कॉरपोरेट लेवल पे ट्रैवलिंग कर रहा है, मतलब कंपनी की तरफ से कहीं पे ट्रैवल कर रहा है, तो उस केस में यहाँ पे कंपनी का जीएसटी नंबर, नेम, फलाना ढिकाना सब पान नंबर डालना होता है। हम तो अपना पर्सनल कर रहे हैं तो यहाँ पे कोई डालने की ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पे कंटिन्यू पे मैं क्लिक करूँगा। जैसे यहाँ पे मैं कंटिन्यू पे क्लिक करूँगा दोस्तों, यहाँ पे आ गया मेन थिंग, यहाँ पे लिखा हुआ है you will need to enter your IRCTC password after payment, मतलब पेमेंट होने के बाद आपको आईआरसीटीसी का पासवर्ड डालना पड़ेगा और उसके बाद आपका टिकट कंफर्म होगा। और यहाँ पे यही ये बंदा पूछ रहा है कि I remember my IRCTC password, क्या आप आईआरसीटीसी का पासवर्ड आपका खुद का जानते हो या नहीं जानते। मेरे केस में है तो यहाँ पे मैं जस्ट क्लिक करके कंटिन्यू पे कर दूंगा क्लिक। कनेक्टिंग टू आईआरसीटीसी आ रहा है दोस्तों, ये कम्प्लीटली हो गया, जो भी इन्फॉर्मेशन मेरे को डालना था कम्प्लीटली हो चुका। आप यहाँ पे कम्प्लीटली वेरीफाई भी कर सकते हो, फलाना ठिकाना जो भी आपने जहाँ से जो लिया है, ठीक है। और यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करना है। जैसे यहाँ पे मैं कंटिन्यू पे क्लिक करूँगा दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हो थोड़ी देर में यहाँ पे प्रोसीड टू पे, मतलब मेरे को ये मेरा अमाउंट आ गया है, ठीक है, ये मेरा बैंक है और यहाँ पे प्रोसीड टू पे आ गया है। तो यहाँ पे मैं जस्ट क्लिक करूँगा, उसके बाद कुछ नहीं होता, एक स्क्रीन आती है जहाँ पे आपको यहाँ पे पिन नंबर डालना पड़ता है और आपका पेमेंट हो जाता है। और उसके बाद हमें आईआरसीटीसी का पासवर्ड डालना होगा। I hope दोस्तों ये आपको कंप्लीटली पता चल गया होगा कि किस तरह से आप ये बुकिंग कर सकते हो कूपे का, ठीक है। मैं यहाँ पे आपको टेस्टिंग पर्पस के लिए बता रहा था, ठीक है, तो उसकी वजह से मैंने यहाँ पे पेमेंट नहीं किया है। बाकी इस तरह से आप पेमेंट करने के बाद सिर्फ आईआरसीटीसी का पासवर्ड डालना होता है और आपका टिकट कंफर्मली बुकिंग होने के बाद यहाँ पे भी दिखाई दे जाएगा google pay के अंदर और आपकी ईमेल आईडी पर भी आ जाएगा। I hope दोस्तों ये वीडियो आपको कंप्लीटली समझ में आ गया होगा कि किस तरह से हमें coupe book करना है। अगर कुछ भी समझ में ना आए, किसी भी तरह की परेशानी हो तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, हमारे वीडियो के कमेंट बॉक्स में डाल दीजिएगा, हम ज़रूर से आप लोगों की मदद करेंगे। हेल्प करते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। So thank you guys to watching my video, bye, take care, मिलते हैं नए वीडियो के साथ।